धरती के अंत की दस भविष्यवाणियां। हमें नहीं पता है कि दुनिया का अंत कभी होगा या नहीं, लेकिन इतना जरूर मानते हैं कि जिन चीज का सर्जन होता है उनका अंत एक ना एक दिन अवश्य होता है। खैर, ऐसा माना जाता है कि धर्मशास्त्रों में दुनिया के विनाश या प्रलय के संबंध में बताया गया है। एक दिन पूरी दुनिया का विनाश होना है। सभी धर्मों और देशों के अनुसार प्रलय के लिए अलग अलग परिभाषाएं बताई गई है। शायद इसीलिए अब तक कई बार दुनिया के विनाश की भविष्यवाणियां की गई है। हालांकि कयामत का दिन कब आएगा, इसकी कोई सटीक भविष्यवाणी कर पाना लगभग असंभव सा ही है। फिर भी कई सभ्यताओं और लोगों द्वारा इसकी भविष्यवाणी समय समय पर होती रही है। दुनिया का अंत कैसे होगा, कब होगी विनाश लीला, ऐसे कई सवाल हैं जिनके जवाब आज भी खोजे जा रहे हैं। लेकिन आज हम बताने की कोशिश करेंगे कि आखिर कब और किन किन लोगों ने पृथ्वी के विनाश की अब तक भविष्यवाणियां की है, लेकिन हर बार वह एक कल्पना भर साबित हुई है। माया सभ्यता, इक्कीस दिसंबर दो हज़ार बारह को महाप्रलय। भविष्यवाणी की गई थी कि दो हज़ार बारह में दुनिया का अंत हो जाएगा। मेक्सिको की माया सभ्यता के कैलेंडर के हिसाब से यह घोषणा की गई थी। माया सभ्यता की प्रामाणिकता इतनी थी कि उसकी भविष्यवाणी को सभी ने सच मान लिया था। भारत में तो सभी लोगों ने अपनी अंतिम इच्छा पूरी करने में लग गए थे। चारों तरफ हाहाकार मच गया था। टीवी, रेडियो और समाचार पत्रों ने तो लोगों की नींदें उड़ा दी थी। लेकिन अन्य भविष्यवाणियों की तरह दो हज़ार ग्यारह में चर्चा में आए ये भविष्यवाणी भी गलत साबित हुई। ऐसा कहा जा रहा था कि माया सभ्यता का कैलेंडर इसी दिन समाप्त हो रहा है। माया कैलेंडर में इक्कीस दिसंबर दो हज़ार बारह के बाद की तिथि का वर्णन नहीं है। कैलेंडर अनुसार उसके बाद पृथ्वी का अंत था। इस पर यकीन करने वाले कहते हैं कि हजारों साल पहले ही अनुमान लगाया गया था कि इक्कीस दिसंबर दो हज़ार बारह पृथ्वी पर प्रलय का दिन होगा। यह सभ्यता गणित और खगोल विज्ञान के मामले में बेहद उन्नत मानी गई थी। इस सभ्यता के कैलेंडर में पृथ्वी की उम्र पाँच हज़ार एक सौ छब्बीस वर्ष आंकी गई थी। Baba Venga, पाँच हज़ार उन्नासी में खत्म हो जाएगी दुनिया। वॉलकांस के नास्त्रेदमस के नाम से मशहूर Baba Venga ने वैसे ही बहुत सी भविष्यवाणियां की थी और उनकी अधिकतर भविष्यवाणियां सही साबित हुई है, लेकिन उन्होंने पृथ्वी को लेकर जो भविष्यवाणी की थी उससे आम लोगों की चिंता बढ़ गई है। बाबा ने भविष्यवाणी की थी कि पाँच हज़ार उन्नासी में दुनिया खत्म हो जाएगी। गौरतलब है कि उन्नीस सौ छियानवे में पचासी साल की उम्र में उनकी मौत हो गई। पता नहीं उनकी ये बात कितनी सही होगी। Leonardo da Vinci चार हज़ार छह में आएगा महाप्रलय। अन्य भविष्यवक्ताओं के साथ ही Leonardo da Vinci ने दुनिया के अंत की भविष्यवाणियां की है। दा विंची के अनुसार दुनिया का अंत चार हज़ार छह में वैश्विक बाढ़ आएगी और सारी दुनिया का सफाया हो जाएगा। Leonardo da Vinci पूर्ण जागरण से सबसे अधिक ज्ञाता के रूप में माने जाते हैं। दा विंची पेंटर, चित्रकार, इंजीनियर, संगीतज्ञ, वैज्ञानिक, गणितज्ञ, आविष्कार और बहुत कुछ थे। दा विंची के मुताबिक दुनिया के खत्म होने की शुरुआत वैश्विक बाढ़ से इक्कीस मार्च चार हज़ार छह से शुरू होगी और एक नवंबर चार हज़ार छह तक पूरी दुनिया जलमग्न हो जाएगी और इसी तरह दुनिया खत्म हो जाएगी।
End time prophecies, उनतीस जुलाई दो हज़ार सोलह को होगी दुनिया खत्म। जीवन की रोजमर्रा की समस्या के बीच फिर हाल ही में दुनिया तबाह होने की भविष्यवाणी आ गई थी। इस भविष्यवाणी के मुताबिक उनतीस जुलाई दो हज़ार सोलह को दुनिया तबाह हो जाएगी। end time prophecies नाम की संस्था की भविष्यवाणी के अनुसार यह कहा गया था कि पृथ्वी के चुंबकीय ध्रुवों के पलटने से इस आपदा की शुरुआत होगी और धरती से जीवन खत्म हो जाएगा। इससे पहले end time prophecies की एक और भविष्यवाणी में कहा गया था, इस दिन उल्कापिंड धरती से टकरा जाएगा। हालांकि नतीजा सबके सामने है, वो तिथि बीत गई और हम हंसी खुशी से जीवन भी जी रहे हैं। Harold Camping, इक्कीस मई दो हज़ार ग्यारह को होगी दुनिया खत्म। दुनिया खत्म होने की एक और भविष्यवाणी सामने आई। इक्कीस मई दो हज़ार ग्यारह को दुनिया खत्म होने के बारे में भविष्यवाणी करने वाले अमेरिका के एक ज्योतिष महोदय है, जिनका नाम है Harold Camping. Camping ने बाइबल के कुछ सूत्रों को आधार बनाकर दुनिया के अंत की भविष्यवाणियां की थी। Marshall Applewhite, उन्नीस सौ सत्तानवे में होगी दुनिया खत्म। साल उन्नीस सौ सत्तानवे में American religious leader Marshall Applewhite ने दुनिया खत्म होने का दावा किया था। उनका कहना था कि एक ऐसा स्पेसक्राफ्ट धरती से टकराएगा जिसे नासा नहीं देख सकेगा। हालांकि उनकी भविष्यवाणी गलत साबित हुई और बाद में उन्होंने खुद अपने कुछ फॉलोअर्स के साथ सुसाइड कर लिया था। न्यूटन की भविष्यवाणी, दो हज़ार साठ में खत्म हो जाएगी दुनिया। यह दुनिया कब तक चलती रहेगी, कब इस दुनिया का अंत होगा, यह सवाल हर किसी के मन में उठता है। दुनिया के कई भविष्यवक्ताओं में से एक father of modern science sir Newton भी थे, जिन्होंने कहा था कि इस दुनिया दो हज़ार साठ में खत्म हो जाएगी। खास बात यह है कि न्यूटन ने ऐसे ही नहीं कहा था, इसके पीछे भी एक फॉर्मूला था। न्यूटन के द्वारा सत्रह सौ चार में लिखे एक नोट से इस बात की पुष्टि होती है। उन्होंने उसी समय भविष्यवाणी कर दी थी कि दो हज़ार साठ के बाद पृथ्वी की तबाही चालू होगी। Johannes Stöffler, पच्चीस फरवरी पंद्रह सौ चौबीस को आएगी महाबाढ़। जर्मनी के सम्मानित गणितज्ञ और ज्योतिष Johannes Stöffler ने यह भविष्यवाणी की थी, पच्चीस फरवरी पंद्रह सौ चौबीस को पूरी पृथ्वी पानी से आच्छादित हो जाएगी। ऐसी बाढ़ आएगी कि पूरी दुनिया जलमग्न हो जाएगी। इसके बाद चारों तरफ दहशत फैल गई, लेकिन यह भविष्यवाणी भी गलत साबित हुई। हालांकि इस दिन बाढ़ तो नहीं आई, लेकिन हल्की बारिश जरूर हुई। ट्रू वे, पच्चीस मार्च उन्नीस सौ अट्ठासी को तबाही। ताइवान के धार्मिक गुरु मिंग चेन उर्फ चेन ताओ या ट्रू वे ने यू एफ ओ के सिद्धांत और ईसाई और बौद्ध धर्म को आधार मानकर यह घोषणा की थी कि पच्चीस मार्च उन्नीस सौ अट्ठासी को गॉड खुद धरती पर आकर तबाही की घोषणा करेंगे। उसी वर्ष तबाही भी होगी, लेकिन ऐसा कुछ भी हुआ नहीं। हालांकि इस भविष्यवाणी की खबर से सारा मीडिया भरा पड़ा था। stephen William Hawking, मानव जाति एक हजार वर्ष में समाप्त हो जाएगी। प्रसिद्ध वैज्ञानिक stephen William Hawking ने दावा किया है कि मानव जाति अधिकतम एक हजार साल तक जीवित रह सकती है, क्योंकि पृथ्वी का एक गोला एक हजार साल में समाप्त हो जाएगा। उन्होंने कहा कि मनुष्य को एक हजार साल के भीतर किसी अन्य ग्रह पर बस्तियां बसानी होगी। दोस्तों, इन सभी भविष्यवाणियों में कुछ तिथि बीत चुकी है तो कुछ भविष्य के गर्भ में है। बीती तिथियों से यह प्रतीत होता है कि भविष्यवाणियां गलत ही साबित हुई है, लेकिन भविष्य में क्या कब हो जाए ये कोई नहीं जानता। ये भविष्यवाणियां सही साबित होगी या नहीं, ये आने वाले वक्त ही बताएगा। दोस्तों, अगर आप ये वीडियो पसंद करते हो तो जरूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। हम जल्दी नए वीडियो के साथ मिलेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।